Hedge funds एक बेहद रोमांचक दुनिया। पर क्या कभी आपने सोचा है कि ये Hedge Funds एग्जिस्टेंस में कैसे आया, कैसे बने ये Hedge Funds? ऑप्शन strategies के बारे में आज के समय में हर कोई बात कर रहा है, चाहे आप यूट्यूब पे जाओ, चाहे INSTAGRAM पे जाओ, चाहे TWITTER पे जाओ। लेकिन क्या कभी सोचा है कि ये ऑप्शन strategies की नींव किसने रखी, कहां से बना ये ऑप्शंस का पूरा माजरा, कहां से आई ये Hedge Funds? अगर जानना है इन सब के पीछे का राज तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। 2020 कोरोना काल, ग्लोबल क्राइसिस चल रहा है, हर जगह उथल पुथल मच चुकी है, क्रूड ऑयल रिकॉर्ड लो पे जा चुका है। पहली बार, पहली बार दुनिया में देखा गया है कि जो फ्यूचर्स है क्रूड ऑयल के वो नेगेटिव पे आ चुके हैं। हमारे खुद के Indian stock markets lower circuits पे लोअर सर्किट्स लगा रहे हैं फरवरी और मार्च में, और हर कोई अपने घर के अंदर बंद है। और ऐसे में जब लगता है कि भाई कहीं पे नौकरी नहीं है, कहीं पर पैसा नहीं है, एक इंडस्ट्री, एक इंडस्ट्री सबसे ज्यादा प्रॉस्पर करती है और वो कोई और नहीं, वो होती है hedge fund की industry. Top 15 hedge fund managers इस दौरान करीब करीब 23.2 बिलियन डॉलर कमाते हैं एज पर ब्लूमबर्ग। इतना ही नहीं, चेज कोलमैन जो कि 45 ईयर ओल्ड हैं और टाइगर ग्लोबल मैनेजमेंट के फाउंडर है, उन्होंने अकेले, जी हां अकेले 21,000 करोड़ की सैलरी उस साल कमाई। 21,000 करोड़ की सैलरी कमाई है। कमेंट्स में बताना आपकी सैलरी इनसे कितनी कम है एनुअल। और वो भी उन्होंने बिना TWITTER पे अपना ऑर्डर बुक या पीएनएल स्टेटमेंट शेयर किए कमा ली। वेल, मजे की बात यह है कि जो top 20 best performing hedge fund managers रहे उस समय के, मतलब 2020, 2021 के, उन्होंने केवल कोरोना काल में अकेले मिलके अपने सारे फंड हाउसेस को मिला के, टॉप 20 की बात कर रहा हूं केवल, 63 बिलियन डॉलर कमाए, जिसने कि इतिहास में, जी हाँ हिस्ट्री में सबसे ज्यादा इनकम कमाने का रिकॉर्ड बना दिया for hedge fund industry. Because इससे पहले आज तक hedge fund इंडस्ट्री ने इतना ज्यादा पैसा कभी नहीं कमाया था। और इसी बीच में एक शॉकिंग खबर भी आती है। देखिए, हर बार जब सारी चीजें अच्छी हो रही है ना, तब हमको दूसरे तरफ पलट के दूसरा साइड ऑफ द कॉइन भी देखना चाहिए। Boom and burst of GameStop. जी हाँ, एलॉन मस्क भैया द्वारा तो इसको काफ़ी पॉपुलर किया गया था, लेकिन रेडिट फोरम ने इसको सबसे ज़्यादा पॉपुलर कर दिया। जब रेडिट की भीड़ में रिटेल जनता ने पहली बार चैलेंज किया एक पूरी इंडस्ट्री को, hedge fund इंडस्ट्री को, और उसको अपने घुटने तले खड़ा कर दिया। जी हाँ, काफ़ी सारे Hedge Funds ने इस दौरान गेम स्टॉप पे जिन्होंने शॉर्ट पोजीशंस बनाए थे, billions of billions of dollars वहां पर लूज किए। मेलविन कैपिटल नामक एक hedge fund थी जिसके मैनेजर ने बहुत ज़्यादा पैसा अपने क्लाइंट्स को सालों साल कमा के दिया। एक का एक उस समय पे 50% डाउन हो गया मेलविन कैपिटल का कैपिटल। इतनी कहानी तो बहुत लोगों ने सुनी, बिकॉज उस समय पे काफ़ी सारे यूट्यूब वीडियोस बने।
सबका कहना था कि देखा hedge fund वालों को धूल चटा दी, hedge fund वाले खराब हो गए, hedge fund वाले खत्म हो गए। लेकिन नहीं मेरे दोस्त, जो किसी ने नहीं सोचा वो ये था कि मेलविन के जो ये फाउंडर थे मेलविन कैपिटल के, उनकी लास्ट ईयर की सैलरी पता है कितनी थी? लास्ट ईयर की केवल एक साल की सैलरी उनकी 5600 करोड़ कैश कंपोनेंट था मेरे दोस्त। अब वापस सोचिए, भले मेलविन कैपिटल ने अपने क्लाइंट्स के 50% डुबा दिए, क्या hedge fund के फाउंडर, क्या hedge fund के ट्रेडर्स जिन्होंने 30-40 मिलियन डॉलर्स का पे चेक पाया हुआ था इन टर्म्स ऑफ बोनस, क्या उन्होंने सही में लूज किया? ये है असली दुनिया ऑफ Hedge Funds. और आज की इस वीडियो में मैं ऐसी ऐसी चीजें आप सबको hedge fund की दुनिया की इंसेप्शन, hedge fund की दुनिया की हिस्ट्री के बारे में बताने वाला हूं जो आपके पैरों तले जमीन हिला देने वाली है। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और ये चीजें आपको इधर उधर काफी जगह नहीं मिलेगी, बहुत रिसर्च करनी पड़ती है। बट अगर आप चाहते हो कि सरल भाषा में, सिंपल अपनी देसी तरीके से Hindi भाषा में, अगर आपको इसी प्रकार से मैं hedge fund के वीडियोस, टॉप ट्रेडर्स के वीडियोस, टॉप ट्रेडिंग strategies के वीडियोस लाते हुए दूं, तो शर्त सिंपल सी है, 20,000 लाइक्स ऑन दिस वीडियो और कमेंट में hedge fund लिखे। अगर वो लाइक्स आ गए उतनी ही जल्दी अगला वीडियो ऑन Hedge Funds आएगा। अगर आपने उसमें देरी करी तो आपके ऊपर है। वेल, चलिए समझते हैं इस पूरी सारी चीज़ को। देखिए hedge fund जो ये शब्द है, hedge, H E D G E, hedge शब्द का सबसे पुराना रिकॉर्ड, जो सबसे पुराना हिस्टोरिकल रिकॉर्ड अगर कहीं पर आप निकालते हैं, पुरानी सेंट्रल लाइब्रेरीज में जाते हैं, पुरानी सारी किताबें पढ़ते हैं, तो आपको इसका वजूद मिलेगा ओल्ड इंग्लिश में, वो भी 785 ईयर में। जी हाँ, 785। आप बोलोगे उस साल पहले कौन hedge fund चलाता था? चलाता कोई नहीं था, हेज शब्द वहां पर आ गया था। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने नेटफ्लिक्स पे एक सीरीज देखी होगी वाइकिंग्स के ऊपर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप देखिए। मैंने भी लास्ट टू लास्ट वीकेंड पे थोड़ा सा बिंज वॉच कर लिया था। तो आपको एक चीज़ बता दूं कि उस समय पे ये वाइकिंग्स जो वर्ड है वो सही में वाइकिंग्स के योद्धा सही में रहते थे और बहुत ही क्रूएल रहते थे, बारबेरिक इन नेचर रहते थे, लड़ते पड़ते रहते थे। तो वो समय में जब वाइकिंग्स योद्धा से बचने के लिए कोई भी सिटी एक बाउंड्री तैयार करती थी, एक वॉल तैयार करती थी सीक्रेसी में, रात को अचानक से वो खड़ी करती थी, फिर वापस सुबह काम पे लग जाते थे, फिर वापस खड़ा करते थे। तो ये जो बाउंड्री प्रोटेक्शन के लिए खड़ी की जाती थी वाइकिंग्स द्वारा, इन स्पेसिफिकली नॉर्दर्न इंग्लैंड की तरफ, इस चीज को हेज कहा जाता था। तो बेसिकली जो प्राइम डेफिनेशन अपना हेजिंग का निकल रहा है वो वही है कि hedge is to protect something which is very valuable, protect an asset, protect equities in terms of stock market. तो एक वॉल खड़ी करी जाती थी सीक्रेसी मेंटेन करने के लिए कि दूसरे लोगों को पता ना चले इधर क्या हो रहा है, प्लस इसलिए, अच्छा by the way Wall Street का नाम भी ऐसे ही पड़ा गया, आपको पता है इंडियंस जो वहां पर गए थे, एंग्लो इंडियंस और एशियंस से, ताकि उनको पता ना चले कॉमर्स की क्या बातें की जा रही है, इसलिए वॉल खड़ी करी गई थी, इसलिए वॉल स्ट्रीट नाम दिया था। आप में से कितने लोगों को ये चीज़ नहीं पता थी, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर इस तरह की इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन पसंद आता है तो सब्सक्राइब ना करना भूलिएगा और बेल आइकन क्लिक कर दीजिएगा। तो Hedge Funds की दुनिया में ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अंश बड़ा हेज वर्ड। फिर आगे बढ़ते, फिर आगे क्या हो गया, 1672 आया जब पहली बार ये फ्रेज लोगों ने सुनना शुरू कर दिया, और वो था hedge a bet. Hedge a bet, bet मतलब जो आप बेट लगाते हैं, दोस्तों के साथ लगाते हैं, किसी और के साथ लगाते हैं, वो बेट। तो 1672 में ये टर्म आता है हेज अ बेट, लेकिन इसके मतलब में एक अलग ही दम आने लग गया था। इसका मतलब था, हेज अ बेट का मतलब ये रहता था कि आप जिस चीज को बहुत अनसर्टन समझते हो, जिसका कोई सगा नहीं होता, जिसका कोई वजूद नहीं है, जो वो क्या बैंगन बोलते हैं, बिन थाली का नहीं, पलटू बैंगन जो भी बोलते हैं, जिसका कोई ईमान नहीं होता, उस हिसाब से जो ना इधर का है ना उधर का, जो किसी का सगा नहीं, उस तरह से। और इसका यूजेज सबसे ज़्यादा शेक्सपियर की अंग्रेजी में होने लग गया था। जो भी लोग शेक्सपियर की अंग्रेजी को आगे फॉलो करते थे, इंग्लिश फॉलो करते, तो hedged doctor, hedged lawyer, hedged businessman, मतलब वो बोलते थे ना श्रूड लोग, जो इधर के भी नहीं है उधर के भी नहीं है, दोनों तरफ के, मतलब बीच के हैं। तो उस हिसाब से इस चीज़ का यूज़ होने लग गया कि ये भैया हेज्ड लॉयर है, ये हेज्ड डॉक्टर है, ये हेज्ड प्रीस्ट है। बिकॉज उस समय पे अगर मैं उतने साल पहले चले जाऊँ तो प्रीस्ट का बहुत ज़्यादा बोलबाला होता था। Hedged writers, writers use to have a very commandable respect, बहुत सारे लोग राइटर्स को मानते थे, तो हेज्ड शब्द का वहाँ पर इस्तेमाल होने लग गया था। लेकिन फिर फाइनली इस शब्द का, हेज का शब्द का इंट्रोडक्शन हो गया इन्वेस्टिंग की दुनिया में। इन्वेस्टिंग की दुनिया में इसको इस्तेमाल करना शुरू किया गया। और ये कैसे, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया था गाइस तो लाइक करना शुरू कर दीजिए। तो इसका इस्तेमाल शुरू हो गया कॉफ़ी हाउसेस से। अब बोलोगे यार कॉफ़ी हाउसेस का क्या लेना देना है, तो देखिए कॉफ़ी हाउसेस में काफ़ी मर्चेंट्स रहते थे और ये मर्चेंट्स कॉफ़ी बीन्स इन सब का व्यापार करते थे। ये लोग काफ़ी ज़्यादा एग्री कमोडिटीज़ का व्यापार करते थे। तो ये लोग लंदन एक्सचेंज पे के एले में जाके कुछ तरीके के हेजेस बनाते थे। यहाँ पर ये जो कॉफ़ी के व्यापारी थे उन्होंने एक चीज़ ऑब्जर्व कर ली थी कि stock market का जो मूवमेंट होता है वो थोड़ा कॉन्ट्रडिक्टरी होता है as compare to their commodities market. मतलब एक सिंपल तरीके से जैसे हम कहते हैं ना कि अगर शेयर बाजार ऊपर जाता है तो जनरली क्रूड का प्राइस नीचे जाना चाहिए, या क्रूड ऊपर जा रहा है तो बिकॉज इनपुट कॉस्ट बढ़ जाएगा तो शेयर मार्केट के लिए बुरा होता है, तो शेयर मार्केट नीचे आना चाहिए, इस तरह की चीज़ें बोलते हैं। तो यहाँ पर जो ये कॉफ़ी के व्यापारी थे वो तीन चार स्टॉक्स थे, स्पेसिफिकली तीन स्टॉक्स थे, Bank of England, South Sea bubble जिसमें न्यूटन ने अपने खुद के पैसे, जी हाँ द ग्रेट साइंटिस्ट न्यूटन ने अपने पैसे गंवा दिए थे, और तीसरा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी।
ये वो तीन कंपनीज थी जहां पर ये लोग अपना बेट लगाते थे कि भैया हमारी कॉफ़ी बीन्स, हमारा कमोडिटी, हमारा एग्री कमोडिटी ये सब डाउन जा रहा है तो हम यहाँ पर ये चीज़ करेंगे, और अगर ये ऊपर जा रहा है तो they started playing out something for the first time which was called sold short strategy. Sold short strategy basically एक इनवर्स रिलेशन जब वो निकालते थे कमोडिटीज या फिर कॉफ़ी बीन्स और stock market के बीच में, तो वो जाके शेयर बाजार में stock market में चीज़ें बेचते थे, यहाँ पर खरीदते थे या फिर यहाँ पर बेचते थे वहाँ पर खरीदते थे, जिसके चक्कर में उनको शायद उस समय पर पता नहीं था वो क्या कर रहे हैं, लेकिन वो कर रहे थे हेजिंग। तो जिन लोगों को लगता है हेजिंग केवल ऑप्शन से होता है, तो नहीं, ये क्रॉस एसेट्स में भी होता है। आप इक्विटीज का हेजिंग कमोडिटीज के साथ कर सकते हो, आप कमोडिटीज की हेजिंग करेंसीज के साथ कर सकते हो, आप करेंसीज में अलग-अलग करेंसी पेयर्स की हेजिंग कर सकते हो। तो जो हेजिंग शब्द होता है ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ कॉल पुट के बेसिस में होने वाला है। इसका मतलब सिंपल सा होता है you are trying to protect your capital. और यहां पर, यहां पर ये जितने ज़्यादा सारे के सारे कर्मचारी थे, सारे के सारे मर्चेंट्स थे, they were exactly trying to do the same thing. इस तरह बेटिंग को ना बहुत बढ़ावा मिल गया, शर्त लगाओ, शर्त लगाओ, शर्त लगाओ। और एटीन्थ सेंचुरी पे जब ये चरम सीमा पे चल गया था तब एंट्री होती है रिडोटो कसिनो की। जी हाँ, वेनिस में ये रिडोटो कसिनो थे। बाय द वे वेनिस बहुत ही प्यारी और खूबसूरत जगह है, अगर आप कभी जाओ तो बिल्कुल एंजॉय करने आपको मिलेगा। बट रेडिटो कसिनो का एक अलग ही चीज़ था। बाय द वे आप लोगों को बता दूं कि ये जो रेडिटो कसिनो है ये पहला दुनिया का गवर्नमेंट सैंक्शनड गैम्बलिंग वेन्यू बना। जी हाँ, पहला जिसको गवर्नमेंट ने अलाउ किया कि हाँ भैया इधर आके लोग अपनी गैम्बलिंग कर सकते हैं। बट यहाँ पर एक ट्विस्ट आने वाला था। गैम्बलिंग चल रही है, ये कसिनो बढ़िया बढ़ रहा है, वहाँ पर लोग आके बोल रहे कि हम अलग अलग काउंटर पे अलग अलग हेजिंग कर रहे हैं, लेकिन 1754 पे, जी हाँ 1754 पे आता है एक SCAM आर्टिस्ट, एक वुमनाइजर, जो लड़कियों को, आप वुमनाइजर का मतलब समझ जाओ यार मैं क्या बताऊं, और उसका नाम रहता है गियोकामो गियोलामो कासानोवो। थोड़ा अजीब सा नाम है भाई, अब वो पता नहीं उस समय पे ऐसे अजीब अजीब नाम होते थे, बट इसको हम शॉर्ट फॉर्म में जीजीसी बुला लेते हैं। और उसके पास ना उसका कहना था कि मेरे पास एक आइडिया आया है जिससे कि हम अंधा पैसा कमा सकते हैं। I don't know, her story को, हर इंडस्ट्री को सबसे बड़ा टर्न अराउंड दिया ना ये स्कैमस्टर्स ने। इनफैक्ट अपने चैनल पे भी आप देख सकते हो, ये एक ना SCAM सीरीज का एक बहुत ही तगड़ा प्लेलिस्ट है, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जहाँ पर राइट फ्रॉम मनु मानेक, राकेश झुनझुनवाला, राधा किशन दमानी से लेके इंटरनेशनल इंश्योरेंस कांड से लेके बेनी मैटफोर्ड, ये सारे जितने लोग हैं, मैंने प्रोनाउंस गलत किया हुआ है बट भावनाएं समझ लो, एनरॉन, सारी चीज़ों के अपन ने SCAM कवर किए, जाके आप चेकआउट ज़रूर कीजिएगा, बहुत मज़ा आएगा। तो ये जो गैम्बलर रहता है ये अपनी सदी का पहला मेथड निकालता है जो आज के टाइम पे सोचो एक गैम्बलर एक स्कैमर का ये मेथड आज बड़े बड़े प्रॉप डेस्क, बड़े बड़े hedge fund, इवन बड़े बड़े ट्रेडर्स इन इंडिया यूज़ करते हैं। और पता है वो कौन सा मेथड है? वो था मार्टिंगेल मेथड। बहुत सारे लोगों को लगता है ये किसी ज्ञानी इंसान ने निकाला, ज्ञानी इंसानों ने तो बाद में अप्रूवल दिया भैया, सबसे पहले स्कैमस्टर ने निकाला था। जैसे रिप्लेसमेंट थ्योरी हमारे हर्षद मेहता भाई साहब ने निकाली थी, कोई थ्योरी वाले या किसी आ, लिखने पढ़ने वाले ने नहीं निकाली थी, वैसी मार्टिंगेल मेथड निकाला था इसने। आप में से बहुत लोगों को शायद पता होगा ये एग्जैक्टली होता क्या है, लेकिन मैं आप लोगों को समझाता हूँ जिनको नहीं पता। आज के समय पे हाई स्पीड ट्रेडिंग वाले काफ़ी सारे डेस्क मार्टिंगल मेथड का इस्तेमाल करते हैं। देसी भाषा में समझाता हूँ, एकदम प्लेन, अपन टेक्निकल में नहीं जाएंगे। देखिए लेट्स से आपको जो है Hedge funds की दुनिया में एक धारणा चलती है, वो ये कहता है कि हर सेलर के लिए एक बायर होता है, हर बायर के लिए एक seller, every buyer has a seller, every seller has a buyer. तो ये एक बेसिक अजम्पशन निकाल लेते हैं कि यार जब ये वाला कंडीशन है तो जाहिर सी बात है अगर हमारे पास, देखिए Hedge Funds के पास पैसा बहुत होता है, अपनी सैलरीज हमने स्टार्टिंग में बताई है, तो इतना अगर पैसा है तो कहीं ना कहीं हम अच्छा खासा इधर रोकड़ा बना सकते हैं। ये उनकी पहली थ्योरी होती है। तो लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, उन्होंने कोई स्टॉक आइडेंटिफाई किया जो सौ रुपये पे, लेकिन वो किसी कारण हंड्रेड से आ जाता है नाइन्टी। ये नाइन्टी पे अगर हंड्रेड रुपीज़ पे इन्होंने टेन स्टॉक खरीदे तो ये नाइन्टी पे खरीदेंगे ट्वेंटी, फिर ये वापस गिर जाता है सेवेंटी पे, अब सेवेंटी पे ये और ऐड करेंगे फोर्टी, फिर ये गिर जाता है सिक्सटी रुपीज़ पे स्टॉक, वहां पर ये ऐड करेंगे और एटी। सो उनका जो एवरेज प्राइस रहता है वो यूजुअली उनके कॉस्ट प्राइस के आसपास रहता है। What does it mean? It simply means कि कल को अगर कोई भी बाउंस बैक आता है उनके पर्टिकुलर एसेट में, तो वो अच्छा खासा पैसा बना के बाउंस पे निकल जाएंगे। एज सिंपल एज दैट। अगर वो बाउंस आया तो वहां से निकल जाएंगे। ये वाला मेथड काफ़ी सारे लोग ट्रेडिंग में भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ट्रेडिंग में जब आप इस्तेमाल करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि आप कितना रिस्क ले रहे हो और कितना अफोर्ड कर सकते हो टू लूज। और इसलिए काफ़ी सारे ट्रेडर कंट्रोल फीचर आपको धन के ऐप में मिल जाते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक्स मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कीजिएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं। इनफैक्ट ट्रेडिंग व्यू के जो प्रीमियम चार्ट फीचर्स हैं वहाँ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। एंड हाँ, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जो पूरे प्रोटोकॉल्स फॉलो करते हैं उनको फ्री बेसिक सेशन का बेसिक सेशन का एक्सेस भी मिलेगा, तो जाके चेकआउट कीजिएगा। बट मार्टिंगल मेथड का ना एक कैच है। वो कैच क्या है? देखिए, आप हर डिप पे बाय तो कर रहे हो, बाय तो कर रहे हो, बाय तो कर रहे हो, लेकिन कैच केवल ये है कि आप जब जब डबल डाउन कर रहे हो, डबल डाउन मतलब आप मल्टीप्लाई कर रहे हो, अगर आपके पास पैसा खत्म हो गया तो लेट्स से आपके पास एक करोड़ रुपए था, लेकिन ये करते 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 आपके एक करोड़ एग्जॉस्ट हो गया तो और इसी कारण ये कासानोवा भाई साहब बैंकरप्ट हुए। और इसी तरह काफ़ी सारे Hedge Funds भी बैंकरप्ट होते हैं। अब समझ में आ रहा है क्यों Hedge Funds? बिकॉज वो लोगों को लगता है हमारा तो पैसे का बिल्कुल अल्टीमेट फ्लो है, कुछ billions तक है, लेकिन वो लेवरेज इतना ले लेते हैं कभी कभार तो वो वहाँ पे फंस जाते हैं। तो मार्टिंगल मेथड का मतलब एक सिंपल भाषा में कहूँ तो इसका ये होगा heads I win, tails you lose. तो इनडायरेक्टली मोटा मोटी मैक्स कंडीशंस में Hedge Funds जीत जाती है अगर उनका बेट सही हो। तो ये रिडाटो कसिनो, मतलब वो भाई तो बैंकरप्ट हो गए, रिडाटो कसिनो के गैम्बलिंग के बाद एटीन सेंचुरी में जब ये चरम सीमा में पड़ गया था, बहुत ज्यादा बढ़ गया था, everyone was actually trying to do it, तब एक फाइनेंशियल राइटर जिसका नाम था Nicholas Magnus, Nicholas M A G E N S, Magens, Magnus या मैग्नस अपनी भाषा में समझ लो भाई, तो उन्होंने एक चीज लिखी, पब्लिश करा, जिसका नाम था एन एसे ऑन इंश्योरेंसेस। वो इस कंसेप्ट को बढ़ावा देना चाहते थे कि भाई साहब अगर आप स्पेक्यूलेटिव इंस्ट्रूमेंट्स में भी आप ट्रेड करते हो तो अब आप उसकी इंश्योरेंस करा सकते हो। दोस्तों आपको जान के हैरानी होगी कि मैग्नस भाई, अपना भाई मैग्नस, थारा भाई Magnus was the first person to come up with the word called option in a contractual term. इससे पहले वो बस ऑप्शन चलते थे, मेरे पास ये ऑप्शन है, मेरे पास वो ऑप्शन है, तेरे पास क्या ऑप्शन है। अब पहली बार कॉन्ट्रैक्चुअल टर्म में ऑप्शन का इजाफा हुआ। देख रहे हो कितनी सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें हमारी हिस्ट्री में छुपी हुई हैं, हमारे फाइनेंशियल वर्ल्ड की जो हमको पता ही नहीं थी। तो यहाँ पर पहली बार हुआ था और उस समय पर उन्होंने अपना जो वो पूरा आर्टिकल लिखा था काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ और उन्होंने उस आर्टिकल में समझाने का प्रयत्न किया कि ये जो कसीनो में चल रहा है वही चीज़ stock market में चल सकती है with the form of option. और ऑप्शन का मतलब ये हो जाता है उनके हिसाब से एक सम होता है, the sum given towards an option is called premium and it gives the liberty to the giver of the premium that he has the contract with him fulfilled or not. इस प्रकार से उन्होंने एक परिभाषा लिखी हुई थी and this is called options करके उन्होंने लिखा था अपने हिसाब से, मतलब टूटी फूटी नींव रख रहे थे भैया, पहली बार थे वो कौन से ट्रेडर थे, वो तो एक फाइनेंशियल राइटर थे। तो देखा ऑप्शंस इस प्रकार से मॉडर्न वर्ल्ड के तरफ पहली बार प्रेजेंट हुए। गाइज लाइक नहीं किया अभी तक तो मेक श्योर लाइक कर दीजिए। राइटर का कहना यह था कि काफ़ी सारे गैम्बलर्स, काफ़ी सारे कसिनो वाले, काफ़ी सारे लोग इसको डिफेंस बना के चल रहे हैं, ऑप्शंस को अगेंस्ट फाइनेंशियल लॉसेस। तो आप लोग जो एक नॉर्मल स्पेक्यूलेटर भी होता उसको भी ये चीज़ करना चाहिए, बिकॉज रिस्की होता है स्पेक्यूलेशन करना और इवेंचुअली अगर आपका एम है कि मैं जितना हो सके ज़्यादा पैसा कमा सकूँ तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आप ये कर सको। और दोस्तों यही आर्टिकल बन गया one of the biggest weapon for today's hedge funds.
इसी आर्टिकल ने बहुत सारे द्वार खोले, बहुत सारे दरवाजे खोल दिए फॉर Hedge Funds. जब Hedge Funds वालों को पता लगा अच्छा हम अपने बड़े बड़े फंड हाउसेस वाले, उस समय पे Hedge Funds नहीं बोलते थे, हम अब बड़े बड़े हमारे क्लाइंट्स के जिनका पैसा हम मैनेज कर रहे हैं, बड़े बड़े बिजनेसमैन के, बड़े बड़े उद्योगपतियों के पैसे हम बचा सकते हैं यूजिंग Hedge Funds. उसकी जस्ट नेक्स्ट सेंचुरी में पेरिस में होने लगे बड़े बड़े stake on stocks, on bonds, और शुरू हो गया फॉर्मली हेजिंग। तो देखा आपने किस प्रकार से ये हेजिंग का नींव कहीं ना कहीं एक स्कैमस्टर ने रखा, किस प्रकार से बड़े-बड़े कमोडिटी ट्रेडर्स, बड़े-बड़े कॉफ़ी ट्रेडर्स इस चीज़ को लेकर आए, किस प्रकार से एक आर्टिकल ने बहुत सारे Hedge Funds को सहारा दिया और किस प्रकार से ये hedge fund फ्लरिश हुआ। बट वेट, कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई है। जब पेरिस में ये हाई स्टेक स्टॉक्स और बॉन्ड्स के नाम पे हेजिंग होने लग गई तो उस समय पे एक Coulisse, C O U L I S E, पता नहीं कॉल्स बोले या जो भी बोले, नाम का एक एक्सचेंज था जो कि कोरियंथन कॉलम्स के जस्ट पीछे था। वहां पर एक का एक देखा जाने लग गया महा वॉल्यूम के साथ, महा स्पीड के साथ, महा डायरेक्शन के साथ। रोज रोज एक्सचेंज में billions ऑफ पैसे अब बटने लग गए थे। और ये कुछ नहीं था, ये था फॉर्मल Hedge Funds की शुरुआत। वहाँ पर रेंटे, R E N T E, Rente नाम का एक, रेने शायद बोलते होंगे बिकॉज फ्रेंच एंड ऑल में टी साइलेंट हो जाता है या अंग्रेज़ी में, जो कि हमको ढंग से आती नहीं है, बट uh, समझ जाओ, जज कर लेना अगर करना है तो। बट रेने नामक की एक व्हीकल जो सबसे ज़्यादा वहाँ पे ट्रेड होने लग गई थी, वो इसलिए बिकॉज ये पहला ऐसा था बॉन्ड्स की जगत में या स्टॉक्स की जगत में या stock market या फाइनेंशियल जगत में जो ऑफिशियली गारंटी कर रहा था three percent per annum interest rate देने की गारंटी। सो बेसिकली वो हेजिंग स्ट्रैटेजीज के बेसिस पे ये चीज़ बचने वाली थी कि भाई थ्री परसेंट का रिटर्न कुछ भी आ जाओ ये आपको होने वाला है। और इसी बीच final nail in the coffin आता है, बेसिकली एक ऐसा व्यक्ति जो पूरे फंड मार्केट को अब फॉर्मली Hedge fund देने वाला था, हिलाने वाला था, और ये कुछ ऐसे कंसेप्ट्स लेके आने वाला था जिससे कि अब फॉर्मली ऑप्शंस की दुनिया हिलने वाली थी। लुइस बैचलियर नामक एक व्यक्ति आया। ये जो बॉर्न हुआ था, ये बॉर्न हुआ था एक बहुत बड़े मर्चेंट के घर पे, तो मतलब born with a golden spoon कह सकते हो, उनके उधर पैदा हुआ था। इनके जो पिताजी थे वो एक वाइन के मर्चेंट थे। वाइन जो समझ जाओ क्या होती है, वाइन बताने की ज़रूरत नहीं है, तो वाइन के मर्चेंट थे। और इनके जो दादाजी थे, दादाजी was a very big banker at that point of time. तो मतलब एक एम्बिशियस घर से थे, एक वेल प्रोन घर से थे, लेकिन दुर्भाग्यवश जब इनका टीन एज था तो दुर्भाग्यवश इनके दोनों पेरेंट्स की मृत्यु हो गई। मतलब जब टीन एज के उसमें उनके माता और पिता की, वो कैसे हुई गाइज वो थोड़ा सा हिस्ट्री और डिग इन करना पड़ेगा, वो नहीं पता, बट वो हो गई थी। जिसके बाद इनके दादाजी और बाकी लोगों ने इनका ध्यान रखा। बट इनके दिमाग में ना काफ़ी एम्बिशन बढ़ गया था और ये पढ़ने लिखने में काफ़ी अच्छे थे, रिसर्च काफ़ी अच्छा करते थे एंड काफ़ी अच्छा अपनी एनालिसिस करते थे, काफ़ी सारी चीज़ें करते थे। तो इसकी हिस्ट्री तो कोई नहीं जानता कि इनके इतने अच्छे कनेक्ट्स कैसे बने, लेकिन ऐसा माना जाता है बिकॉज ये काफ़ी इन्फ्लुएंशियल फैमिली से थे तो इनके टीन एज तक भी काफ़ी सारे लोग इनके फैमिली से कनेक्टेड थे। बैंकर्स थे, आर्किटेक्ट्स थे, ट्रेडर्स थे, इन्वेस्टर्स थे, लॉयर्स थे, तो इस समय टीचर्स थे, तो काफ़ी सारे बड़े-बड़े लोग कनेक्टेड थे। तो जिसके चक्कर में इनके ये जब बड़े भी हो रहे थे तो इनके कनेक्शन काफ़ी अच्छे होने लग गए थे विथ ऑल दीज पीपल। अब इन्होंने जब बड़े हो गए, अपने लेट ट्वेंटीज़ में पहुंचे, तो उन्होंने अपनी ना रिसर्च चालू करी जो बिल्कुल ट्रांसफॉर्मेशन करने वाली है ट्रेडर्स की दुनिया में। इन्होंने रिसर्च चालू कर दी एंड ये पता लगाने लग गए कि एक्चुअली में सक्सेसफुल ट्रेडर्स करते क्या हैं। मतलब जितने भी उस समय पे थे, इनफैक्ट आज के समय पे भी, उन्हें एक हैरान वाली चीज़ पता लगी, सक्सेसफुल ट्रेडर कभी भी एक डायरेक्शन पे तो बेट ही नहीं कर रहा। मतलब कोई भी सक्सेसफुल ट्रेडर जो बहुत अरबों वाला पैसा बना रहा है, लाखों करोड़ों की नहीं अरबों वाला पैसा, वो कभी भी ऐसा नहीं करता कि यार आज मेरे को लग रहा है ये बाजार ऊपर जाएगा तो ऊपर ले लो, ये नीचे जाएगा नीचे ले लिया, ये साइड जाएगा। वो कभी भी एक तरफ का ट्रेड नहीं ले रहे हैं, वो हमेशा कॉन्ट्रडिक्टरी पोजीशंस ले रहे हैं, मतलब मल्टीपल डायरेक्शंस में पोजीशन ले रहे हैं। मतलब कमोडिटीज में खरीद रहे हैं, stock market में बेच रहे हैं, यूएसडी आईएनआर में कुछ और कर रहे हैं, या फिर वहीं stock market में कुछ शेयर खरीद रहे हैं कुछ शेयर बेच रहे हैं, या फिर वहीं पर कुछ ऑप्शन में कॉल पुट, इस तरह से मतलब अलग-अलग सारी चीज़ें कर रहे हैं। तो इनको एक चीज़ समझ में आ गई कि भाई साहब कोई भी एस्टैब्लिश्ड बड़ा ट्रेडर सिंगल पॉलिसी फॉलो नहीं करता, वो मल्टी डायरेक्शनल जाता है। और 1900 में इन्होंने सबमिट कर दिया अपना डॉक्टरल डिसर्टेशन, जिसमें कि उन्होंने मैथमेटिकल एनालिसिस करके बताया कि किस प्रकार से अगर लॉन्ग रन में आपको सबसे ज्यादा पैसा बनाना है ऑप्शन ट्रेडिंग में तो आपको हेज्ड पोजीशन लेनी पड़ेगी। और दोस्तों इसी ने नींव रखी ब्लैक स्कोल्स मॉडल की। ब्लैक स्कोल्स जिसने बनाया 1994 में, उन्होंने चालू किया एक hedge fund. उन्होंने चालू किया hedge fund जिसका नाम था एलटीसीएम, और उन्होंने यूज किया द थ्योरी ऑफ स्पेकुलेशन। और LTCM my dear friends hedge funds की दुनिया में बहुत बड़ा ब्लंडर था। वीडियो अगर चाहते हो एलटीसीएम पे तो कमेंट्स में एलटीसीएम लिख देना, लेकिन आज के लिए केवल इतना ही। आज मैंने आपको बताया किस प्रकार से hedge fund शुरू हुए, किस प्रकार से उनका एवोल्यूशन हुआ। अगर इस तरह के और वीडियोस चाहिए तो लाइक्स का टारगेट को आपको पता है, कमेंट्स में एलटीसीएम जरूर लिखिए। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.